स्वागत है आपका BDS COMPUTER के इस यूट्यूब चैनल पे, जहां आप कंप्यूटर से संबंधित वैसे सारे प्रश्नों को देखेंगे जो विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए बिना समय गंवाए इस वीडियो सेशन को शुरू करते हैं। तो आज का पहला सवाल ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे। दोस्तों, the word computer has been derived from which of the following language. दोस्तों, कंप्यूटर शब्द को किस भाषा से लिया गया है? क्या वह ग्रीक शब्द के भाषा से लिया गया है, क्या वह इंग्लिश से लिया गया है, या हिंदी से लिया गया है, या लैटिन से लिया गया है? दोस्तों, कंप्यूटर शब्द को लैटिन भाषा से लिया गया है, जिसका सामान्य शाब्दिक अर्थ गणना करना होता है। तो चलिए इसका आंसर डी होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Input, output and processing device group together represent a an. Computer के इनपुट, आउटपुट और प्रोसेसिंग डिवाइस को क्या कहते हैं संयुक्त रूप से? क्या उसे मोबाइल डिवाइस कहेंगे, क्या इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग साइकिल कहेंगे, सर्किट बोर्ड कहेंगे या कंप्यूटर सिस्टम कहेंगे? तो दोस्तों, input, output and processing device को संयुक्त रूप से कंप्यूटर सिस्टम कहेंगे, इसीलिए D is the right answer. दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कंप्यूटर कैन नॉट परफॉर्म। दोस्तों, कंप्यूटर क्या परफॉर्म नहीं कर सकता है? Input, output, thinking and processing. दोस्तों, कंप्यूटर थिंकिंग नहीं कर सकता है, वह सोच नहीं सकता है। कंप्यूटर को हम जैसा कमांड देंगे वो वैसा ही करेगा, इसीलिए C is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बेनिफिट्स ऑफ कंप्यूटर आर। दोस्तों, कंप्यूटर की क्या महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं? क्या वो very fast and can store huge amount of data. क्या वो बहुत तेज़ चलता है और बहुत सारे डाटा को स्टोर कर सकता है? A is the right answer. दोस्तों, वह ब-, बहुत फास्ट चलता है और बहुत सारे डाटा को स्टोर करके रख सकता है। बी ऑप्शन भी देख लेते हैं दोस्तों। Provide accurate output either input is correct और नॉट. क्या कंप्यूटर इनपुट के द्वारा प्रोवाइड किया गया डाटा को, अ, प्रोसेस कर सकता है, चाहे वह गलत हो या सही? तो दोस्तों, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इनपुट जो हम जैसा देंगे कंप्यूटर को वो वैसा ही लेगा। यदि हम सही देंगे तो वह सही लेगा, गलत देंगे तो गलत लेगा। वह खुद से सही नहीं कर सकता है, इसलिए बी गलत है। क्या वह प्रोसेसिंग के लिए सोचता है दोस्तों? नहीं दोस्तों, ये ऑप्शन भी गलत है। कंप्यूटर सोचता तो बिल्कुल भी नहीं है, इसीलिए A is the right answer दोस्तों। और बहुत सारे डाटा को स्टोर कर सकता है और बहुत तेज़ चलता है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
Track ball is an example of. Track ball किसका उदाहरण है दोस्तों? क्या वह प्रोग्रामिंग डिवाइस है, क्या वह पॉइंटिंग डिवाइस है, क्या वह आउटपुट डिवाइस है या सॉफ्टवेयर डिवाइस है? तो दोस्तों ट्रैक बॉल एक पॉइंटिंग डिवाइस है। ट्रैक बॉल एक इनपुट डिवाइस है दोस्तों, जिसका उपयोग कंप्यूटर या अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में गति डेटा को दर्ज करने के लिए किया जाता है। यह एक अलग तरह का कंप्यूटर माउस है। यह एक प्लास्टिक का आवरण होता है जिसके ऊपर एक बॉल लगी होती है दोस्तों, जो स्क्रीन पर कर्सर का काम करती है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। The earliest calculating device is. दोस्तों सबसे पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस क्या था? तो दोस्तों अबेकस नाम का पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस बनाया गया था, जो 1602 में चाइना के द्वारा बनाया गया था, जिसका महत्वपूर्ण काम जोड़ना और घटाना था। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एबेकस कैन परफॉर्म, एबेकस क्या परफॉर्म कर सकता था? दोस्तों अभी अभी मैंने बताया कि एबेकस एक चाइना के द्वारा बनाया गया कंप्यूटर था जो एडिशन और सब्सट्रैक्शन का काम करता था, इसलिए D is the right answer दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Who design the first electronic computer? ENIAC. दोस्तों एनिएक नाम का जो कंप्यूटर था वो किसके द्वारा डिजाइन किया गया था? Von Neumann, Joseph M Jacquard, Presper Eckert and John W Mauchly, all of the above. तो दोस्तों एनिएक नाम का जो कंप्यूटर था वो Presper Eckert and John W Mauchly के द्वारा बनाया गया था। सबसे पहला कंप्यूटर डिवाइस दोस्तों Presper Eckert and John W Mauchly के द्वारा सन 1946 में पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर बनाया गया था, जिसका उपयोग मौसम का पूर्वानुमान, एटॉमिक एनर्जी के कैलकुलेशन और साइंटिफिक यूज के लिए बनाया गया था। इसीलिए इसका सही जवाब सी होगा दोस्तों। चलिए बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। Computer size was very large in. दोस्तों कंप्यूटर का साइज किस जनरेशन में बहुत बड़ा था? तो इसका सही जवाब ए होगा दोस्तों, कंप्यूटर का साइज फर्स्ट जनरेशन में बहुत बड़ा था। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। First computer of India is. दोस्तों इंडिया का पहला कंप्यूटर क्या है? क्या वह पी रैम है, क्या सिद्धार्थ, क्या आई बी एम तीन सौ सत्तर, क्रे फर्स्ट? दोस्तों B is the right answer, Siddharth नाम का कंप्यूटर इंडिया का पहला कंप्यूटर था। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Tablet PC is a type of. दोस्तों टैबलेट या पीसी किस प्रकार का होता है? क्या वो माइक्रो माइक्रो कंप्यूटर होता है, सुपर कंप्यूटर होता है, मिनी कंप्यूटर होता है या मेन फ्रेम कंप्यूटर होता है? दोस्तों A is the right answer, tablet या पीसी माइक्रो कंप्यूटर होता है।
माइक्रो कंप्यूटर एक छोटा डिवाइस है जिसका उपयोग विश्व स्तर के बड़े पैमाने पर किया जाता है। इसे पोर्टेबल कंप्यूटर भी कहते हैं। यह तीन विभिन्न सिद्धांतों पर कार्य करता है, इनपुट, आउटपुट और मेमोरी यूनिट पर। इसीलिए इसका सही जवाब ए होगा, माइक्रो कंप्यूटर। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Computers that are portable and convenient to use for users who travel are known as. दोस्तों वैसे कंप्यूटर जो पोर्टेबल होते हैं, पोर्टेबल कहने का मतलब है दोस्तों एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से ले जाया जा सकता है और ट्रेवल में सुविधा प्रदान करता है, वैसे कंप्यूटर को क्या कहते हैं? क्या उसे सुपर कंप्यूटर्स कहते हैं या सर्वर्स कहते हैं, मेन फ्रेम्स कहते हैं या लैपटॉप्स कहते हैं? दोस्तों इसका सही जवाब डी होगा, लैपटॉप्स। लैपटॉप जो होता है वो बहुत ही पोर्टेबल होता है और उसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से ले जाया जा सकता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Which type of computer is used in atomic aircraft landing? दोस्तों किस प्रकार के कंप्यूटर का उपयोग एटॉमिक एयरक्राफ्ट को लैंडिंग में किया जाता है? दोस्तों अभी अभी हमने देखा था चंद्रयान थ्री को, जो चंद्रमा के सतह पर लैंडिंग किया था, उस प्रकार के लैंडिंग में स्पेशल पर्पस कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। इसलिए C is the right answer दोस्तों, स्पेशल पर्पस कंप्यूटर। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। In which of the following computers are used? दोस्तों कंप्यूटर्स का उपयोग किन किन क्षेत्रों में किया जाता है? क्या कंप्यूटर का उपयोग बैंकिंग में किया जाता है, एजुकेशन में किया जाता है, ऑफिसेज में किया जाता है या ऑल ऑफ दी दी? दोस्तों कंप्यूटर का उपयोग इन सभी सेक्टरों में किया जाता है, इसलिए D is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। The basic function perform by computer is are. दोस्तों कंप्यूटर के द्वारा परफॉर्म किए गए सामान्य फंक्शन क्या क्या है? क्या वह डाटा को प्रोसेसिंग करता है, डाटा स्टोर करता है या डाटा का मूवमेंट करता है? तो दोस्तों कंप्यूटर द्वारा परफॉर्म किए गए बेसिक फंक्शन ये तीनों हैं, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर डी होगा, ऑल ऑफ दी अबव. दोस्तों आज का वीडियो सेशन यही समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो कमेंट करें। धन्यवाद।